हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Gayatri और Gayatri फूड मैजिक में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे haldi वाला doodh. Haldi वाला doodh हमारी सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है और ये हमारी immunity को बूस्ट करने के लिए मदद करता है। और ये pendamic में हमें immunity की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है, तो आप मेरी इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। इस टाइम में हमें इस रेसिपी की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। और हाँ, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो आप मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरे चैनल की सारी नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पे भी आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम 1 टेबलस्पून साबुत काली मिर्च ले लेंगे और 2 इंच दालचीनी का टुकड़ा। अब हम इसको अच्छे से क्रश कर लेंगे। ऐसे क्रश करके डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। देखिए, हमने इसको अच्छे से क्रश कर लिया है। इसे हम साइड में रख देंगे। और अब हम चलते हैं haldi वाला doodh बनाने के प्रोसेस में। हम 2 ग्लास doodh गैस पर गर्म होने के लिए रख देंगे और इसमें हमने जो क्रश किया था काली मिर्च और दालचीनी वो डालेंगे और doodh को अच्छे से उबलने देंगे। फिर हम इसमें 1 टीस्पून haldi और 1 टेबलस्पून देसी घी डालेंगे। देसी घी आपके पास अगर है तो आप डालें। हमारे सेहत के लिए देसी घी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अब हम इसको एक बार अच्छे से मिला देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम आंच पे करके हम इसे अच्छे से उबलने देंगे, ताकि हमने इसमें जो सब भी डाला है जैसे कि haldi, दालचीनी, काली मिर्च, सबका फ्लेवर इसमें अच्छे से आ जाए। फिर हम इसमें स्वाद के लिए 2 टेबलस्पून हनी डालेंगे। आप बिना हनी के भी इसको पी सकते हैं, लेकिन हनी डालने से ये बहुत ही टेस्टी हो जाता है और हनी हमारे सेहत के लिए बहुत ही अच्छा भी होता है। फिर हम हनी और doodh को अच्छे से मिला देंगे और doodh को हम 2 मिनट के लिए अच्छे से उबाल लेंगे। 2 मिनट के बाद हम गैस का फ्लेम बंद करेंगे और doodh को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। फिर इसको एक ग्लास में निकाल के उसके ऊपर थोड़ा सा दालचीनी और काली मिर्च डालेंगे और इसको सर्व करेंगे। सर्दियों के मौसम में या फिर आपको किसी भी बीमारी हो उस टाइम में आप इसे रोज़ाना पिएं ताकि आपका सेहत जल्दी से जल्दी ठीक हो जाए और हम स्वस्थ रहें। आपको अगर मेरी वीडियोस पसंद आती हों तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much for watching my video.